हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हिन्दी का ये अंक और इसमें हम आज बात करेंगे कि विराम चिन्हों का प्रयोग कहाँ कहाँ करना है, कैसे करना है। इसी के साथ में अल्प विराम का प्रयोग, योजक चिन्ह का प्रयोग, प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग, विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग या उद्धरण चिन्ह का प्रयोग। इसी के साथ में वर्तनी संबंधी जो त्रुटियाँ होती हैं, वाक्य शुद्धिकरण, इन सब के बारे में हम बात करेंगे क्योंकि ये हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं और आपकी आने वाले चाहे mandisamiti का एग्ज़ाम हो या फिर आपका जो लोअर पीसीएस का एग्ज़ाम होने वाला है यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू, उसमें भी आपको ये बहुत ही काम आएगा। तो शुरू करते हैं आज का ये चैप्टर पूर्ण विराम। पूर्ण विराम कहाँ यूज होगा वैसे भी तो जानते हैं आप, बचपन से हिन्दी पढ़ते आए हैं, लेकिन फिर भी कुछ टेक्निकल चीज़ें होती हैं जो जानने की ज़रूरत होती है, उसको ज़रा एक सरसरी निगाह से देख लेते हैं। सामान्यतः जहाँ वाक्य की गति अंतिम रूप ले ले, विचार के तार एकदम टूट जाएं, वहाँ पर हम पूर्ण विराम का प्रयोग करते हैं। कभी-कभी किसी व्यक्ति अथवा वस्तु का सजीव वर्णन करते समय वाक्यों के अंत में पूर्ण विराम लगाया जाता है। तो पहला तो पूर्ण विराम वहाँ लगाया जाता है कि जहाँ पर एक जो आप कह रहे हो अपनी बात को, वो उस विचार के तार एकदम टूट जाए, मतलब वो पूर्ण हो जाए, कंप्लीट हो जाए, इसी वजह से पूर्ण विराम लगता है वहाँ पर। या दूसरा है कि कभी-कभी किसी व्यक्ति का जो हम सजीव वर्णन करते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से वर्णन करते हैं उसका, तब वहाँ पर हम पूर्ण विराम लगाते हैं सजीव वर्णन करते समय। हम एक एग्जाम्पल के माध्यम से इसको जानते हैं कि पहला उदाहरण लेते हैं कि वह बाज़ार जा रहा है। बहुत सिंपल सा छोटा सा वाक्य है। तो यहाँ पर वह बाज़ार जा रहा है, एक विचार है, एक सेंटेंस है, वो कंप्लीट हो गया उसका, इसमें कुछ जुड़ नहीं सकता, इनकम्प्लीट नहीं है, ये कंप्लीट है, तो हो गया, पूर्ण विराम लग गया। दूसरा जो हमने कहा कि सजीव वर्णन करते हैं उसका है, उसका एग्जाम्पल है उदाहरण टू। इसमें कहा है कि सुंदर नयन, देखिए सुंदर नयन के बाद हमने पूर्ण विराम लगाया है। उसके बाद दूसरा है गोरा मुखड़ा, फिर वो पूर्ण विराम लगाया है। उभरा हुआ ललाट, फिर हमने पूर्ण विराम लगाया है। मानो किसी देवी की मूरत हो, अब फिर से पूर्ण। ये एक सेंटेंस है और यहाँ पर आके मानो देवी की मूरत हो, यहाँ पे आके ये ख़त्म हो रहा है, ये विचार के तार टूट रहे हैं एकदम, लेकिन हमने यहाँ पर के जगह पर पूर्ण विराम लगाया हुआ है क्योंकि हम इस चीज़ का सजीव वर्णन करते हैं। तो ऐसी जगहों पर हमें थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत होगी। अगर ऐसे वाक्य आते हैं तो अमूमन ऐसे वाक्य नहीं पूछे जाते हैं, बहुत पूछेगा तो जो है एक इसमें सेंटेंस डाल देगा सुंदर नयन या कुछ इस तरीके से, आप इसको देख सकते हैं। ये थोड़ी सी टेक्निकल जानकारी है इसकी। अल्प विराम का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है उसको देख लेते हैं कि दो दो से अधिक समान पदों, दो से अधिक अगर समान पद हैं तब भी वहाँ पर अल्प विराम का प्रयोग होगा। पदांशों अथवा वाक्यों में इसका प्रयोग होता है। देखें कैसे होता है, जैसे लिखा गया राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न, तो आखिरी वाला होता है वहाँ पर और लगा देते हैं। उसके पहले जितनी भी चीज़ें होती हैं उनके बीच में हम कॉमा या अल्प विराम का प्रयोग करते हैं। वह रोज आता है, कॉमा, काम करता है और चला जाता है। देखें वह रोज आता है, उसके बाद थोड़ा सा ठहरेंगे, इसी वजह से इसको कहते हैं अल्प विराम, अल्प थोड़ा सा ठहरा होता है। वह रोज आता है, अल्प विराम, उसके बाद काम करता है और चला जाता है। तो ये हो गया पहला एग्जाम्पल। दूसरा देखें कि जहाँ पर शब्दों की पुनरावृत्ति हो, जहाँ पर शब्दों की पुनरावृत्ति है होगी वहाँ पर भी इसका प्रयोग किया जाएगा। जैसे सुनो सुनो, अब सुनो के बाद अल्पविराम, फिर सुनो, फिर अल्पविराम, सुनो सुनो, वह गा रही है, तो ऐसी जगहों पर अल्पविराम का प्रयोग होगा। दूसरा हमारा एग्जाम्पल है इसी का, नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, तो यहाँ पर भी नहीं अल्पविराम, फिर नहीं, फिर अल्पविराम, ऐसा नहीं हो सकता, पूर्ण विराम। तो ये होता है। तीसरा हमारा जो है जहाँ पे अल्पविराम का प्रयोग होता है, जब कोई अंतर्वर्ती, जब कोई अंतर्वर्ती पद, पदांश या वाक्यांश आ जाए, जब कोई अंतर्वर्ती पद या वाक्यांश आ जाता है तब भी हम अल्प विराम का प्रयोग करते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं इसको। क्रोध, अब देखो क्रोध कह रहा है, उसके बाद क्रोध के बारे में बता रहा है, चाहे जैसा भी हो, क्रोध के ही बारे में है ये, चाहे जैसा भी हो, ये एक अंतर्वर्ती पदांश है, अंतर्वर्ती पदांश है ये। तो अगर ये अंतर्वर्ती पदांश आता है तो यहाँ पर उससे पहले एक कॉमा लगाया जाएगा, अल्पविराम लगाया जाएगा, उसके बाद भी अल्पविराम लगाया जाएगा। क्रोध, अल्पविराम, चाहे जैसा हो, फिर अल्पविराम, मनुष्य को दुर्बल बनाता है, पूर्ण विराम। तो ऐसी जगहों पे जहाँ पे कोई पदांश आएगा, वाक्यांश आएगा, वहाँ पर भी हम लगाएंगे पूर्ण अल्पविराम। जब वाक्य में इसलिए, इससे, किंतु, अतः, आदि शब्द आते हैं तब भी अल्पविराम लगाया जाता है। तो अगर जहाँ पर इसलिए, चूंकि, किंतु, अतः, ये सारे वर्ड जहाँ पर भी आते हैं वहाँ पर भी हमारा अल्प विराम लगाया जाता है। जैसे एग्जाम्पल देखें कि मैं कल घर जाता, मैं कल घर जाता, किंतु, अब किंतु से पहले लगाया जाएगा अल्पविराम, मैं कल घर जाता, और यहाँ पे थोड़ा ठहरेंगे, फिर किंतु एक आवश्यक कार्य आ गया, तो यहाँ पर अल्पविराम लगेगा। अगला हमारा जो टाइप है अल्पविराम का वो ये है, जब किसी को संबोधित किया जाए, जब किसी को संबोधित किया जाए तब भी अल्पविराम का प्रयोग होता है। जैसे सज्जनों, उसके बाद समय आ गया है, अल्पविराम, सावधान हो जाओ, पूर्ण विराम। तो जैसे महोदय लिखते हैं तो वहाँ पर भी इसको लगाया जाता है। आपने लेटर देखा होगा जब लिखते हैं महोदय, उसके बाद अल्पविराम, तो ये होता है। भाइयों बहनों, मोदी जी बोलते ना भाइयों बहनों, उसके बाद अल्पविराम, कॉमा, मैं आपका सेवक नरेंद्र मोदी, नहीं ऐसे बोलते, तो ऐसे भी याद रखना है। अगला हमारा जो है वो है योजक चिन्ह है। योजक चिन्ह कहाँ कहाँ लगता है जान लेते हैं कि देखें, जैसे माता पिता, तो माता और बीच में माता और पिता एक साथ बोले जाते हैं, तो इनके बीच में लेकिन योजक चिन्ह लगाया जाता है। लड़का लड़की, धर्म अधर्म, पाप पुण्य, मतलब ये कैसे सारे वर्ण हैं? ये हैं दोनों पद प्रधान हैं और दोनों के बीच में और गायब है। ये जितने भी शब्द आए हुए हैं, माता पिता, लड़का लड़की, धर्म अधर्म, पाप पुण्य, ये दोनों के दोनों पद प्रधान हैं और दोनों के बीच में और गायब है, इसलिए योजक चिन्ह लगा हुआ है। तो ऐसी जगह पर योजक चिन्ह लगाया जाता है जहाँ पर दोनों पद प्रधान हो और दोनों के बीच में जब और गायब कर दिया जाता है तब वहाँ पर योजक चिन्ह आ जाता है। जैसे पाप और पुण्य, माता और पिता, तो और गायब करके हम योजक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। विपरीत शब्दों के मध्य में भी लगाया जाता है, विपरीत शब्दों के मध्य में भी योजक चिन्ह लगाया जाता है। जैसे कि आगा पीछा, तो आगा आगे का, पीछा पीछे का, तो दोनों को जोड़ रहा है योजक चिन्ह। उसके बाद अमीर गरीब, ये दोनों विपरीत हैं, एक दूसरे का विपरीत हैं, अपोजिट हैं, इनके बीच में लगाया जाएगा योजक चिन्ह। रात दिन, दुख सुख, द्वंद्व समास, ये समान अर्थ वाले जो होते हैं द्वंद्व समास, उसमें भी योजक चिन्ह का प्रयोग होता है, जैसे दीन दुखी, हाट बाजार, एक ही अर्थ है, समान अर्थ है, और यहाँ पर लगाया जाएगा आपका योजक चिन्ह। सार्थक निरर्थक के बीच में भी लगाया जाता है, जैसे अनाप शनाप, तो अनाप शनाप, उल्टा पुल्टा, रोटी वोटी, तो यहाँ पर भी योजक चिन्ह लगेगा। इसके अतिरिक्त संयुक्त क्रियाओं में भी योजक चिन्ह लगता है। संयुक्त क्रिया जैसे उठना बैठना, चलना फिरना, खाना पीना, तो ये संयुक्त क्रिया है और यहाँ पर भी योजक चिन्ह लगता है। प्रश्नवाचक चिन्ह तो आप जानते हैं कि कहाँ कहाँ लगता है, बहुत इजी होता है। प्रश्न का बोध करेगा तो ऑब्वियसली लगेगा। क्या आप वकील हैं? बिल्कुल लगेगा। जहाँ स्थिति निश्चित ना हो, जहाँ पे कोई भी कंडीशन जो है अनसर्टेनिटी हो, जहाँ पे वहाँ पर भी ये चिन्ह लगाया जाता है कि जैसे आप शायद लखनऊ गए थे, मतलब वो कंफर्म नहीं है कि वो गए थे कि नहीं गए थे, कह रहा है गेस कर रहे हैं, अनिश्चितता है, कह रहे आप शायद लखनऊ गए थे, क्वेश्चन मार्क। व्यंग्योक्तियों में, व्यंग्योक्तियों में भी इसका प्रयोग किया जाता है। जैसे आजकल सारे नेता ईमानदारी का पुतला बने हैं, है ना? तो है ना मतलब क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पर एक व्यंग हो रहा है और यहाँ पर भी इसका प्रयोग होता है। अगला हमारा जो चिन्ह है वो है विस्मयादिबोधक। विस्मय एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस जो हम पढ़ते हैं इंग्लिश में, वही है ये। और ये कहाँ कहाँ यूज होता है? एक तो आह्लाद सूचक शब्दों में, पदों में और वाक्यों में लगाया जाता है जहाँ खुशी का इजहार किया जाए। जैसे वाह तुम्हारे क्या जलवे हैं, तो वाह के बाद लगाया जाएगा आपका ये विस्मयादिबोधक जो हमारा साइन है वो लगाया जाएगा। और दूसरा हम मत देखते हैं बड़ों को संबोधित करते समय, जब हम कभी बड़ों को संबोधित करते हैं वहाँ पर भी ये लगाया जाता है। जैसे कि हे ईश्वर, उसके बाद एक्सक्लेमेटरी साइन आएगा और सबका कल्याण करो, पूर्ण विराम। शुभकामनाओं को दर्शाने के लिए भी इसका प्रयोग होता है। यशस्वी भव, विजयी भव, दीर्घायु भव, तो यहाँ पर भी लगेगा। आ, इस जो भी विस्मयादिबोधक शब्द होता है इसको लगाया जाएगा। अब देखें उद्धरण चिन्ह क्या होता है। उद्धरण चिन्ह, उदाहरण नहीं उद्धरण। जब किसी पुस्तक से वाक्य या अवतरण ज्यों का त्यों लिया जाता है तब दोहरे उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है तथा जहाँ कोई विशेष शब्द, पद, वाक्यखंड इत्यादि उद्धत किए जाएं वहाँ इकहरे उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। देखें, जब कभी पुस्तक से वाक्य या अवतरण को एज इट इज़ हम लेते हैं किसी पुस्तक से, या तो कोई सेंटेंस या कोई एक खंड पूरा अवतरण उसको ले लें, तब वहाँ पर हम दोहरे उद्धरण चिन्ह का प्रयोग करेंगे। और जहाँ कोई विशेष शब्द, कोई एक वर्ड, पद या वाक्य खंड इत्यादि उद्धत किया जाए वहाँ एक हरे उदाहरण चिन्ह का प्रयोग होता है। सिंपल सा है। जैसे जीवन विश्व की संपत्ति है, ये क्या है? ये एक पूरा वाक्य है, सेंटेंस है। तो यहाँ पर हमने दोहरा उद्धरण चिन्ह लगाया है और जयशंकर प्रसाद की रचना से ये लिया गया है। अब देखें, दूसरा देखें, कामायनी की कथा, कामायनी की कथा संक्षेप में लिखिए। तो कामायनी क्या एक नाम है, तो उसको हमने सिंगल उद्धरण चिन्ह के थ्रू हमने दर्शाया है।